बिहार के सरकारी स्कूलों में अब शिक्षक दाढ़ी बढ़ाकर Jeans T-Shirt में नहीं जाएंगे। अगर ऐसा वो करते हैं तो फिर उन पे कार्रवाई होगी। वहीं महिला शिक्षकों को लेकर भी बड़ा आदेश जारी किया गया है और स्पष्ट तौर पे कहा गया है कि अब महिला शिक्षिका स्कूल में चमकीले कपड़े पहनकर नहीं जाएंगी। इसके साथ ही भड़कीले वस्त्र भी पहनकर नहीं जाना है। ऐसा अगर करते हैं तो बड़ी कार्रवाई जो है वो हो सकती है। देखिए, बिहार में इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak काफी सुर्खियों में है। शिक्षा विभाग की स्थिति सुधारने को लेकर लगातार एक्शन में है। बेगूसराय के जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा शुक्रवार को एक फरमान जारी किया गया है। उन्होंने अपने आदेश में साफ तौर पे कहा है कि कोई भी शिक्षक स्कूल में दाढ़ी बढ़ाकर नहीं जाएंगे। निरीक्षण के दौरान यदि वो पकड़े जाएंगे तो एक दिन का वेतन जो है वो काट लिया जाएगा। वहीं महिला शिक्षिका के वस्त्र को लेकर भी फरमान जारी किया गया है और इस आदेश की चर्चा हर तरफ हो रही है। बेगूसराय के जिला शिक्षा पदाधिकारी के आदेश जारी कर कहा है कि कोई महिला शिक्षिका स्कूल में चमकीले कपड़े पहनकर नहीं जाएंगी। इसके साथ ही भड़कीले वस्त्र भी पहनकर नहीं जाना है। ऐसा करने पर उनका वेतन जो है वो काट लिया जाएगा। वहीं इस नए आदेश पर जिला के शिक्षकों में आक्रोश है। हालांकि आक्रोश भी किसी काम का नहीं, जब सरकार ने नियम कानून बनाए हैं तो स्पष्ट तौर पे उसे पालन करना होगा। अब जरा बिहार के सरकारी स्कूल और निजी विद्यालय को देख लिया जाए तो अंतर बहुत स्पष्ट है। कई नियम कानून हैं जो आज की तारीख में kk pathak बिहार के सरकारी स्कूल में लागू कर रहे हैं, वो ऑलरेडी पहले से जो प्राइवेट स्कूल है उसमें लागू है, चाहे वो मोबाइल फ़ोन को लेकर हो, कुर्सी टेबल को लेकर हो या फिर ड्रेस कोड को लेकर हो। जब बच्चों के लिए ड्रेस कोड हो सकता है, जब किसी कंपनी में ड्रेस कोड हो सकता है, तो फिर स्कूल में ड्रेस कोड लागू क्यों नहीं होगा? आप निजी विद्यालयों में जाएंगे तो आपको तमाम जो शिक्षक होते हैं, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, उनके लिए भी एक ड्रेस कोड निर्धारित है और उसका पालन भी किया जाता है। अगर आप वहाँ ऐसा नहीं करेंगे तो, तो स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से आप पर कार्रवाई भी की जा सकती है। तो फिर सरकारी स्कूलों में ऐसा क्यों नहीं? लोगों के जहन में एक सवाल भी था कि भाई सरकारी और प्राइवेट स्कूल में इतना फर्क क्यों होता है। हालांकि गुणवत्ता को लेकर भी कई सवाल है कि सरकारी विद्यालयों में पढ़ाई अच्छी क्यों नहीं होती जबकि शिक्षक अच्छे होते हैं। और इन तमाम सवालों का जवाब अब kk Pathak दे रहे हैं एक्शन के द्वारा। एक एक एक्शन उनका ज़मीन पर, एक एक एक्शन का रिएक्शन जो है वो होता दिख रहा है। स्कूल में शिक्षक समय पे आ रहे हैं, यहाँ तक कि वो मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं कर रहे हैं, ड्रेस कोड लागू हो गया है, वो पहन कर आना है और बच्चों को पढ़ाना है। अगर बच्चे शिकायत करते हैं तो फिर शिक्षकों पे कार्रवाई भी हुई है, ऐसा देखा गया है। तो ऐसे में एक खौफ है उन शिक्षकों में जो काम चोरी करते हैं, वैसे शिक्षकों में जो अपनी जवाबदेही को नहीं तय कर पाते हैं, सिर्फ सैलरी उठाना चाहते हैं, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं। तो उन शिक्षकों पर अब गाज भी गिरनी शुरू हो गई है।
निरीक्षण का कार्य जो है वो शुरू हो चुका है। KK Pathak लगातार अलग अलग जिलों का भ्रमण कर रहे हैं और अचानक से औचक निरीक्षण करने के लिए विद्यालय पहुंच जा रहे हैं और जो भी लोग वहां पे गलत पाए जा रहे हैं उन पे कार्रवाई भी कर रहे हैं। इसी दरमियान बेगूसराय के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने बड़ा आदेश जारी कर स्पष्ट तौर पे कहा है कि दाढ़ी नहीं बढ़ाना है, अगर दाढ़ी बनाया है तो फिर बनवा लीजिए, आप सेविंग करवा लीजिए और तब स्कूल जाइए। कपड़े को लेकर भी स्पष्ट तौर पे कहा गया है कि Jeans T-Shirt में आपको नहीं जाना है, फॉर्मल ड्रेस जो है उस ड्रेस में आपको स्कूल जाना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आपका एक दिन का वेतन काट लिया जाएगा, जिस दिन आप पकड़े जाते हैं उस दिन का वेतन, और जितना दिन करेंगे उतना दिन का वेतन आपका जो है वो कटेगा। तो KK Pathak के आने के बाद लोगों में एक उम्मीद है, बच्चों में खुशी का लहर है, बच्चों में एक उम्मीद जगी है कि चलो अब जो है उनका भविष्य जो है वो संवर जाएगा। चूँकि KK Pathak आए हैं तो अब एक्शन हो रहा है और एक्शन के कारण जो शिक्षक हैं वो अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं। बहरहाल आप क्या सोचते हैं, क्या वाकई में शिक्षा व्यवस्था में बड़ा बदलाव हो रहा है? KK Pathak के आने से बिहार के बच्चों की भविष्य जो है वो एक सही रास्ते पर जा रही है? अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जरूर रखें। कदम में अगर आप मेरे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।